अमेरिका ने भारत को दो टूक कह दिया है कि भविष्य में आईटी हार्डवेयर के इंपोर्ट को लेकर कोई भी कदम उठाने से पहले अमेरिका को उसकी जानकारी दी जाए। अमेरिकी व्यापार प्रतिनिधि कैथरीन तेई ने कहा कि भारत अगर अमेरिका को जानकारी देता है तो भारत की योजना को बेहतर तरीके से लागू करने में मदद होगी। साथ ही ये भी कहा गया कि अमेरिका पर पड़ने वाले असर का भी पता इससे चल पाएगा। भारत और अमेरिका के व्यापार प्रतिनिधियों की तीन दिन चलने वाली बैठक शनिवार को दिल्ली में शुरू हुई। इसी बैठक में के दौरान कैथरीन तेई ने ये स्टेटमेंट दी है। सर, अमेरिका के ये दो टुक बयान के मायने क्या निकाले जाएँ?
हाँ, ऐसा लगता है कि भारत और अमेरिका के बीच जो दिल्ली में बैठक चली वो खासी दो टूक थी और अमेरिका इस मामले में काफ़ी बेबाक होकर इस बैठक में अमेरिका की तरफ से ये बात कही गई कि भारत ने हार्डवेयर के आईटी हार्डवेयर के निर्यात पर जिस तरीके की पाबंदी, सख्ती, लाइसेंसिंग लगा लगाई थी वो उचित और ठीक नहीं है। आपको याद होगा पिछला किस्सा कि पिछले पूरे साल के के आखिरी महीनों में भारत सरकार ने अचानक आयात कम करने के लिए इंपोर्ट पर लाइसेंसिंग लगाने की बात कही थी, फिर उसका उसका विरोध हुआ। स्थिति यहाँ तक हुई कि अमेरिका के राष्ट्रपति के ऑफिस को, व्हाइट हाउस को इसमें दखल देना पड़ा और फिर भारत ने जी ट्वेंटी की बैठक से पहले इस प्रस्ताव को वापस ले लिया और वो पूरा प्रस्ताव ठंडे बस्ते में चला गया। लेकिन उसका असर अभी तक जारी था और इसलिए जब अमेरिका की व्यापार प्रतिनिधि, अमेरिका की व्यापार मंत्री कहें जो भारत में आई, अगर कॉमर्स मिनिस्टर उनको माना जाए तो वो भारत आई और उन्होंने इस पूरी पूरे फैसले पर अब भारत से दो टूक तौर पर यह कहा है कि ऐसा कोई फैसला लेने से पहले अमेरिका को बताया जाए, अमेरिका की जानकारी में रखा जाए। अमेरिका ने ऐसा इसलिए क्यों कहा? क्योंकि अमेरिका की सबसे बड़ी हार्डवेयर कंपनियों के बड़े इंटरेस्ट भारत में हैं और भारत इस समय जो कि अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बाजार की और व्यापार की जो परिस्थितियाँ बदल रही हैं, जिसके बारे में आपको विस्तार से बताते रहें, अमेरिका ही एक ऐसा बाजार है जिस बाजार में भारत को दखल और प्रवेश चाहिए। और हाल फिलहाल के वर्षों में चीन के साथ अमेरिका की व्यापारिक दूरी घटने के बाद, बढ़ने के बाद भारत के लिए संभावनाओं का बाजार भी खुला है जहां अमेरिका में वो निर्यात कर सकता है। और इसलिए अमेरिका ने शायद इस अपॉर्चुनिटी का, इस अवसर का लाभ उठाकर खासी दो टूक और बेबाक बात कही है। भारत की तरफ से कहा गया कि चीज़ों को ठीक करने में, बदलने में की तैयारी की जाएगी और भारत अब लैपटॉप और टैबलेट्स और इन चीज़ों पर आयात के अगर कोई नियम बदलेगा तो इस मामले में अमेरिका से बातचीत की जाएगी।